MIUI 12 का latest EU update आ चुका है बहुत साय devices के लिए जहां पर यह अभी Redmi का Note 4 device जिसके अंदर मैंने port ROM flash किया है latest EU का update जो की 20.6.4 के साथ आता है वहें पर जो EU का यह official update है जो कि मैं भी फिलाल यूज कर रहा हूँ Redmi के Note 7 Pro device के उपर तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको complete detail देने वाला हूँ कि इस दोनों फोन के अंदर क्या कोई difference देने को मिलता है कैसा है stability और साथ सायथ यह किनकी device को fully support करता है तकर आप interested होई EU ROM को use करने के लिए तो वीडियो को full and watch करते रहें क्योंकि यहाँ पर आपको port ROM का साथ सायथ official EU के support का complete detail मिलने वाला है हेलो एविवर्वन आई इम एम के एनिवर वाचिंग टेक ओफिस और इस वीडियों में बात करने वाला है latest EU के updated version के बारे में दुकी 20.6.4 है जो कि अभी मैं एक official build उच कर रहा हूँ Redmi के Note 7 Pro device के अंदर और इसका एक port version में यूच कर रहा हूँ Redmi के Note 4 device के अंदर और POCO F1 के अंदर क्योंकि इनके लिए official support नहीं आता है तो port ROM आता है बग अवेलवल है तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है Note 7 Pro के अंदर Android 10 जबकि Note 4 के अंदर Android Pi क्योंकि एक port ROM है तो Pi ही मिला है यहाँ पर security patch Note 4 के अंदर देखने को मिलता है 2021 1 का क्योंकि जिसे port किया गया उसके लिए अभी तक update नहीं आया है security patch का जबकि Note 7 Pro के लिए 225 1 का देखने को मिलता है तीयत होसा और up-to-date होना चाहिए था बट अभी one month old का है वहे पर port ROM के अंदर आपको Lineage OS का के करने को मिलता है और official के अंदर brief का तगर आप official users हो तो आपको brief ही मिलेगा लेकिन अगर आपके device के लिए port ROM आता है तो उसमें किलिक कर रखा है जो कि 20.6.4 का है सबसे पहले चीज लिखी गए यहाँ पर कि security patch को update किया गया है कुछ को devices के लिए तो K20 Pro Redmi Note 5 Pro के लिए security patch update हो गया है जबकि यहाँ पर 7 Pro में कोई भी update नहीं हुआ है और यहाँ आप आप देख से तो कितना पुराना मेना आपको slow off किया है की MI9T Pro, MI9 Lite, MI का Note 10 उसको और यहाँ पर जो wallpaper के session के अंदर वीडियो wallpaper और live wallpaper के category को added कर दिया गया है जो कि पहले देख से था बट काम नहीं करा था तो कि हम setting के और आते हैं और इन करते हैं अपने जो wallpaper के session में तो यहाँ पर आपको online live wallpaper के session देहने को मिल जाए बाकि सारे category जो कि मैं अभी disconnect कर रुखाओं बट यहाँ पर देहने को मिल जाता है तो यह चीज़े जो add कर दिया गया है जब कि यहाँ पर हम port room की बात करें जो कि हमाई ये पास Redmi का Note 4 device है तो इसके wallpaper के session में आपको super live wallpaper का भी session देहने को मिल जाता है जो कि यहाँ पर add हो गया है तो यह प्लस Turbo के अंदर उसे fix कर दिया गया है साथ 5G network है जो optimize किया गया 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 वह भी Redmi के K30 5G device के लिए जो कि इंडिया में तो आया ही नहीं है उसकर floating window में है जो button है जो पा का जो page है वो blur हो रहा था तो यह fix कर दिया गया है तो यह सिर्पर सिव Android 10 वाले floating window जो इसके लिए problem था तो इसे जो fix किया गया है वही पर जो optimize किया गया है control center को incoming call के लिए और restore किया गया है हमारा sync का toggle जो की पहले से missing था तो यह जो option है sync का जो की पहले missing था तो यह add हो गया है तो यह आपको port रोंग के अंदर भी देहने को मिलेगा है कि कोई जो चेंजलों में आपको show कर रहा है ना कि किसी और का ठीक है आगे आगे आपको देहने को मिल जाता है occasionally sim का जो problem था crash कर रहा था कि आप sim 1 से sim 2 से उच करो इस option का use करते हुए तो यह तो problem मुझे नहीं आया था लेकिन अगर आपको आया होगा पहले तो यह problem आपको देहने को नहीं मिलेगा accessibility में जो edit का menu जो काम नहीं कर रहा था प्रॉलम कर रहा था उसे fix किया गया है उसको जो fingerprint है जो काम नहीं कर रहा था lock skin में occasionally तो यह fix हो गया है साथ से हाथ यहाँ पे जो lock skin पे always on का जो feature है वो काम नहीं कर रहा था second space में जैसे का हमार MI9D हो गया है MI9 हो गया है K20 Pro और बाके दर devices जो के always on को support करते हैं उन्हें प्रॉलम आ रहा था second space को लेकर तो यह fix कर दिया गया है उसका जो lock skin पे जो हम honor info डालते हैं message वो कभी-कभी काम नहीं कर रहा था notification आने के बाद तो यह भी fix किया गया है उसका calculator के अंदर admin से related कुछ problem थी उसे fix किया गया है Google का जो voice assistant है वो जो search bar में so नहीं कर रहा था जब हम Google का search bar use करते थे तो तीसे भी यह fix किया गया है उसके बाद यहाँ पे जो dark mood है जो काम नहीं कर रहा था हमारे Google discover के features के अंदर तो इसे भी fix किया गया है तो अब dark mood काम करेगा यहाँ पे जो parallel screen suit है जो काम नहीं कर रहा था sorry parallel नहीं parcel तो यह जो fix कर दिया गया है क्यानि कुछ लोगों के problem आया थे कि जब भी screen suit क्लिक कर रहे है यहाँ पर पार स्क्रीन सूट तो यह gallery में सो ही नहीं कर रहा था तो यह fix हो गया है जबकि ऐसा मुझे कोई भी problem previous में देखने को नहीं मिला है लेकिन अगर आपको फोई बात है आ रही होगी तो यह problem आपको अब देखने को नहीं मिलेगा तो यह problem fix हो गया है उन users के लिए जिनको यह problem देखने को मिल रहा था उसकार यहाँ पर आप देखने को कि MI का जो browser है जिसे उपर कुस टाइम पहले data leak का है जो blame लगा था ठीक है तो इसमें जो update किया गया है जो कि MI6, MI6X, MI6 Mix 2, MI Note 3 और MI Redmi Note 5 या Note 5 Pro यूज करते हैं उनको अब close beta update देखने को नहीं मिलेगा और नहीं beta update देखने को मिलेगा आज के बाद ठीक है तब डाइक जो भी update आएगा वो stable का update होगा तो beta update को Tata Bye Bye कहे दो ठीक है कब से तो June 20 से उसके बाद यहाँ पर सितंबर 5 स यह जो MI8, MI8 Explore Edition, MI8 Pro, UD, MI8AC, MI8 Lite, MI Mix 2, MI Mix 3, MI Max 3, MI Max 2S यह साही devices को भी है जो Tata Bye Bye कहना पड़ेगा सितंबर 5 के पाद क्योंकि इसके update अब आना बंद हो जाएंगे तो official update बंद होगा तो U का अपडेट बंद हो जाएगा सिर्फ पर सिर्फ आपको stable update ही मिलेगा कुछ टाइ जो बाकी था वह धीरे धीरे बंद कर लें बाइस सब बंद कर दो फोन भी लॉंच होना बंद कर दो क्योंकि आप तो रोम को धंग से optimize कर नहीं पा रहे हो तो का एक update देर हो यार सब कुछ बंद कर दो ठीक है तो यह जो चेंज था मैंने आपको सो कर दिया अब कुछ Home Skin के अंदर New App Drawer है जो इंट्रड्यूस किया गया था UI के अंदर तो फिर से जो ओल डाला आ गया तो पहले फीचर से डाला गया फिर से रिमूब किया गया है और फिर से बात में कभी ना कभी यह जो एड किया जाएगा तो भाई नया फीचर से बताएंगे कि हमने एड कर द कर दाएगा तो यह काफि अचा है जो चींज यहां पर किया गया है जो कि इस Android 9 के पोर्ट रोंग के अंतर देहने को नहीं मिलता है क्योंकि यह सिर्फ एक और टेन वालों के लिए देहने को मिला है तो इक और चींज देहने को मिलता है आगे बढ़ते हैं अगर हम आपने ग पोर्ट प्रवाइट कर दिया गया है कि जितने भी आप अप्लिकेशन यूज करते हो उन सब्सक्राइब कर देखने को मिलेगा तो कोई भी मैसेज आता है कोई भी अप्लिकेशन यूज करना चाहते हो तो आपको होम पर नहीं जाना पड़ेगा आप डाइट पॉपप रूप में यूज कर पाऊगे तो काफ़े अच्छा चेंजमेंट किया गया है लेकिन सिर्फों से एंडॉइट टें यूज के लिए क्लिए क्योंकि यहां पर जो एंडॉइट पाई है इसके अंदर जो यह कोई भी फीचर देखने को नहीं मिलता है और यह जो पोर्टों में यहां बेटर हो जाए और आपको जो अच्छा सा एक्स्पेंस मिलें और यहां पर देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेले का इन पर क्लिक करके नोट्यूक्स को इनवल कर ले ता कि जब मैं वीडियो दूँ आपको जो नोट्यूकेशन मिल सके और आप उसे जो वाच क बेनेफिट ले पाओ यहां पर आपको बाइडिफोल्ट जी केम टेखनी को मिलता है कर आप इसे फ्लैस करते हो तो तो प्लस पॉइंट है कि आपको जी केम गई से डालना नहीं पड़ेगा यह अच्छे से काम करता है और यह प्री रूटेड मिल जाता है और नेट से आपक कोई भी इसूद नहीं आएगा बैंकिंग आप यूज कर पाओगे लेकिन नो सिम डिडिक्शन का प्रोलम आता है तो मैंने वीडियो दिया है वह पर यह अफिसल ही हुए तो कोई भी आपको जो रूट देखनी को नहीं मिलता है तो आप है जो चाहो तो रूट कर सकते हो औ और यहां पर आपको L1 का सपोर्ट भी मिल जाता है यानि जिन्ज दिवाइस को लूट का सपोर्ट मिला आए जैसे के 20 प्रो नोट 7 फ्रो एमानाइन टी और अधर उन सभी आपको देहनी को मिलेगा एल्वान को सपोर्ट अगर आप रूट करते हो फो भी एल्वान का सपोर कर रहे हैं वहें पर इस पोटरों की बात करें तो आपको अल्वेज ओन का सपोर्ट को मिल जाता है जहां पर एमाइवेट विल के थीम को सपोर्ट करता है यानि आप ठाउजिन प्लस से थीम मगरा यूज कर पाओगे जो कि काफी बड़ा प्लस पॉइंट हो जाता है रेडमी के नोट फोट वैस लिए जबकि ओफिसल में ऐसा कुछ भी देहने को नहीं मिलता है वहीं पर इसका जो फेस उनलॉक है वह आपको बगी मिलता है तो इसके लिए पैच मैंने मेंने कर दिया है डिस्क्यूशन में आप फ्लैस करके फिक्स क कर पा गया है बागी जितने भी चीजें अच्छी दरीगे से काम करता है और ब्लुटूथ भी वर्किंग है और आप जियू का कॉल वगएरा वीजियो कर सकते हो ब्लुटूथ से कोई भी इसो देहने को नहीं मिलता है तो यहां पर मैंने आपको कम्प्लेट डिटेल दिया ह इस पोर्ट रोम के बारे में ओफिसल यू के बारे में तो वीडियो पसंद आए तक ठमस अब जरूर दे और फर्स टाम वीजिच करें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ता कि इसी तरह के इंट्रेस्टिंग वीडियो आपको मिल सकें और पोको एफ वन का रिवीव जल्दी अधिर लाइ